Hi, I am Bhavik Thakkar. Welcome to Bititude. If you are more comfortable with English language, please hit the i button and watch the English version of the exact same video. But if you are more comfortable with Hindi language, then you are being made in this video. Look, in this video, we are going to talk about clocks. Specifically, reasoning clock. Why did I say that in Maths, the quantitative aptitude, there are also some questions. अईस्टेंस हाते हैं, जो clock के उपर रहते हैं, जैसे कि कुछ time दिया गया होगा कि 1145, तब दो hands के बिच में कौन सा एंगल होता है? या फिर 645 कितना एंगल होता है, 633 कितना एंगल होता है, वगेरा वगेरा. बहुत सारे अलग-अलग variety of questions बनते हैं, लेकिन उसका वीडियो हम अलग से बनाएंगे, maths वाला, अभी हम बात करने हैं, वाले है reasoning के बारे में. तो यह reasoning हो गया, इसके लिए भी कुछ ऐसा question हो सकता है, जिससे कि test कर ले कि आपको mirror image समझ में आती है कि नहीं, या तो फिर साथ water image, है ना, कि कोई भी time को अगर आप पानी में देखोगे, तो कैसा दिखेगा, कितने बज़े हुए दिखेगा, यह सब questions, इस type के questions भी आपको पूछे जाते हैं, तो यह 3 type के questions के मैंने 3 अलग-अलग videos बनाए, आज इस video में हम बात करने वाले हैं पहले type के बारे में, यानि कि directions के बारे में, तो direction के ऊपर से पहले तो हम concept समझ लेंगे, और concept समझने के बाद उसके जो applied questions होते हैं, वो questions को भी देख लेंगे, ठीक है, त अच्छा चलिए तो सबसे पहले तो सुरू करते हैं, concept को समझने से, क्योंकि concept king होता है, concept is king, उसके बगेर हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं, बहुत important है, concept ही तो आपका power है, तो concept से भी आपका हम पावर बनाएंगे, और आगे जाके easy कर देंगे चीज़े, यहाँ पर देखिए, आज हम बात करने वाले, जैसे मैंने बुला direction वाले questions के, तो यह direction वाले questions के लिए, कौन-कौन से concept हमारे clear होने चीए, पहला concept तो भी direction के उपर, सीधी बात है, direction पता होने चीए, हम सब को पता है, north कहा होता है, south कहा होता है, बहु हो भी easy है, थोड़ा आप इंडिया का map सोच लीजिए, है ना, कौकता जो वो east में होता है, gujarat west में होता है, कभी भी भूल जाए, तो इससे भी थोड़ा बहुत याद आ जाएगा, है ना, तो आपको आपका east और west पी clear हो गया, चार basic direction clear है, और बाद में तो जो बाकी की चा simple concept है, सायद मेरा कोई बताने का ज़रूरत भी नहीं था, बड़ मैंने उसका चलो एक बार भता देता हो, मुझे भी थोड़ा satisfaction होना चाहिए, कुछ सिखाया, है ना, वाकी आपको ये तो आता ही होता है, ठीक है, चलिए, next is देखते है, इसमे clock का knowledge ज़रूरी है, यानी clock का structure क्या होता है, है ना, परी एक, दो, तीन, चार कहा होते है, अब तू बारा होते है, ये सब तो पता होना चाहिए, है ना, और दूसरी चीस time, कौन से time पे कौन सा हाथ, जो hands होते है, तो minute hand और hour hand वो कहां पे होता है, है ना, minute hand जैसे मानलो मैंने बुला सवा दो बज़े, तो है ना, तो फिर total तो 12 है ना, gaps, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, तो बारा gap से CDC बात है, तो हर एक gap 30 degree का हो जाएगा, 12, 30, 360 है ना, तो हर एक 30, 30 degree का होता है, ये सब पता होना चाहिए, और next इस आपको पता होना चाहिए, clockwise और anti-clockwise, यानि कि जब मैं बात करू इस तरफ जाना है, यानि यह clockwise घुमे हम, जिस तरह clockwise के हाथ घुमते हैं, है ना, और जब मैं बोलू इस तरह जाना है, यानि यह anti-clockwise हुआ, clock के जो हाथ जिस डिरेक्शन में जाते है, उससे विद दिसा में जाना है, उसको बोलते है, anti-clockwise, तो यह terminologist जो है ना, वो हम use करने बाले, questions को, जब मैं समझाओंगा, तो आपको पता होना चाहिए, मैं जब बोलू clockwise, anti-clockwise, कुछ angle के मारे में बात करूँ, तो clear होना चाहिए, बाकी कुछ भी नहीं है, यह तो सब को पता ही होता है, जिस मेरे satisfaction के लिए, मैंने आपको बता दिया, ठीक है, तो देखिए, questions भी साड़े-9 बजे, घड़ी कैसी दिखती है, वो तो समझ में आना ही चाहिए, कि 9 बजे ऐसे होते हैं, साड़े-9 बजे ऐसा होता है, यह तो clear है, कोई दिकत नहीं है, अब देखिए, अब क्या करना है, बहुत important चीज है, कुछ भी नहीं है, यह traditional घड़ी ही सोचनी है, ठीक ह देखिए, इन्हों ने बोला है, 9 बजे, और हैंडे के बारे में बात कर रहे है, तो मैं देखता हूँ, मेरा और हैंड जो है, वो तो इधर है, और यह बोल रहे हैं कि यह, उसको नौर्थ-वेस्ट डिरेक्शन मान लो, तो मैं सोचता हूँ, यठ तो यहां पे, यह लोग मुझे इतना 45 डिग्रीक लोकवाइस गुमाना है, इतना समझ गया, यहां समझ गया हованकि और कुछ नहीं करना यहां पर आइसपी पर आँसर सोचना है ऐसको भी 45 डिग्रीक लोकवाइस गुमाना यहां पर बूल यह बूला है यह west होता है तो यह direction क्या होती है south west है ना आपका answer बस इतना करना है और यह घड़ी तो मैं आपको समझाने के लिए बनाई है है ना आप easily समझ जाओगे वैसे ही आप दिमाग में भी सोच सकते हो अगर घड़ी आपके दिमाग में है तो ऐसा कुछ बनानी थोड़ी यह घड़ी देखिए समझाता हूँ यह दूसरा question ठीक है देखिए मैं तो सब्सक्राइब आपके लिए गड़ी भी बनादू पर आपको पता है 9 पे होगा 9 पे होगा अब हमें बोला है कि इसको south west direction समझा जाए south west तो मुझे पता है south यहाँ west यहाँ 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 पे इसका मतलब इसको अगर यहाँ पे मानना है तो 45 degree anti-clockwise गुमना पड़ेगा है ना इसकी जगा ऐसे anti-clockwise तो यह समझ में आना चीए clear है जो बोला है उसके हिसाब से hand कहा होगा वो clarity होनी चीए और उन्होंने जो बोला है वो direction करने के लिए आपको कितना घुमना है पस इतना पता चलना चीए किस direction में घुमना है clockwise, anti-clockwise और कितना degree बस फिर उसी तरह से दूसरे में घुमा देना है है ना तो अब देखिया हम समझ गे 45 degree anti-clockwise यहां पर बोला है और हैंड साड़े चार बज़े और हैंड तो चार और पांच के बीच में होगा है ना तो चार और पांच के बीच में आपको ऐसा है तो घड़ी भी बना देते हैं यह तीन होता है चार होता है पांच होता है यहां पर कहीं पर होगा लेकिन बुला क्या है और हैंड एंटीक लोग वाइस 45 डिग्री गुमाना है तो इसकी जगा 45 डिग्री ऐसे तो यह कौन से डिरेक्शन आगी यहां पर आ जाएगा यहां पर यानि की इस्ट आपका आंसर है इस्ट है ना तो हैंड से कोई लिना देना नहीं है कि यहां पर और दिमार्ग में भी हो जाएगा जैसे कि यह क्वेस्टन है मैं देखता हूँ छे बचके 15 मिनिट एंट तो तीन पर होगा अच्छा लेकिन इन्हों ने बुला इसको वेस्ट डिरेक्शन मानों है ना आपको वेस्ट उमेस होता हूं यह तो इस्ट है वेस्ट यानि एक्जट लएग है तो उल्टा कर देना आंचर लगना है बात खतम के यहां लाकि और सुच ना यहां पर सोचना यहां पर सोचना यहां यह वोता है आपका ये होता है आपका यह ना सौठ उसके बीच한 कि क्या बोलेंगे हूं तो कुछ भी नहीं इतना इसी है है ना within 10 seconds you can easily answer these questions ठीक है और राइट दन देखी यहां पर देखते वापस कुछ भी नहीं है दो बज़ के 40 टेकिन यह बो लोग बोल रहे हैं उसको साउथ रिरेक्शन मान लू तो मैं सुता हूँ जो आट पर होता है उसको साउथ यानि छे पर मान लू यानि दो डिग्री दो नुबर से ना आट की जगहाचे यानि 60 डिग्री एंटीक लोगवाइस गुमना है तो जो भी आंसर है 60 ड के 25 को minute hand कहां पर होगा minute hand तो 25 यनी 5 पर अब दो हेंड दो numbers कम करने पांच की जगह 43 तीन यानी कौण सी डिरेक्शन हो गई न आपके ही हो गई वापस इस्ट तो वापस इसका answer भी है इस ठीक है ना इतना है इसमें कुछ भी नहीं है इस easy method क्या हो सकती है ना क्योंकि traditional ही घड़ी सोच नहीं है कोई नया नहीं सोचना पहले उन्होंने जिस तरह से भी घड़ी रखी हो अपने traditional सोचेंगे उसके इसाफ से जितना movement है वही movement नीचे answer में दे देंगे बात खतम है ना तो बहुत easy approach है इस तरह से इस questions को easily कर लेंगे solve ठीक है आगे के जो questions से mirror image उसका एक नया वीडियो आएगा next वीडियो बहुत ही बढ़िया आपको पता है ना subscribe बगेरा कर लीजिए ठीक है keep watching keep learning and keep enjoying